एक इंटरेस्टिंग वीडियो और एक नॉलेजेबल वीडियो के साथ। This is Rajnandan Singh and I welcome you all to Banking Unfold. तो ये जो केस है ना, ये मेरे पर्सनल रिलेशन के साथ ही ऐसा हुआ था, मतलब खुद के रिलेशन के साथ ऐसा हुआ था। उन्होंने क्या किया था कि क्रेडिट कार्ड अप्लाई कर दिया था अपने माताजी के नाम पे। ऑफ कोर्स माताजी उतना लिटरेट वगैरह नहीं थी, तो इसके कारण जो चार्जेस वगैरह है या तो इस सब के बारे में उनको कुछ आइडिया ही नहीं रहता था कि क्या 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 ये सब चार्जेस वगैरह है और किस चीज़ के चार्जेस वगैरह है। तो इसने क्या किया था ना, उनके बेटे ने एक ट्रांजेक्शन किया था अमेजोन के साथ 960.50 का। इससे पहले भी वो ट्रांजेक्शन करता आया है ये क्रेडिट कार्ड को यूज़ करके, बट उस पहले क्या करता था, वो ट्रांजेक्शन करता था और जो भी पेमेंट वगैरह वो टाइमली कर देता था। बट इस केस में क्या हुआ ना, वो ट्रांजेक्शन करके भूल गया। अब ऑफकोर्स का बात है, अगर आपके नाम पे क्रेडिट कार्ड है तो आपको एक SMS या तो ईमेल वगैरह आपको भेजा जाएगा, बट अगर इसके बेटे के नाम पे तो मोबाइल नंबर तो भाई अलग है, ईमेल आईडी भी अपने माता जी का दिया था, इसको कुछ पता ही नहीं चल रहा था कि मेरा कुछ चार्जेस वगैरह भी आप देने करेगा। ये totally out of the mind था और जो पेमेंट है ये करना भूल गया था। लाइक यहाँ पर देख सकते हो इस केस में क्या था कि 960 रुपये इसको देना था, बट और ऊपर में एक ड्यू डेट रहता है कि इतना अगर अमाउंट पीरियड तक अगर आपका अमाउंट है जो ड्यू है उसको अगर आप क्लियर वगैरह कर दोगे तो कोई पेनल्टी वगैरह नहीं लगेगा, बट अगर उससे अगर बियॉन्ड अगर चला जाओगे तो कुछ चार्जेस वगैरह अगेन बैंक उसमें ऐड करेगा। तो इस केस में आप देख सकते हो जो कुछ समय बीत गया उसके बाद क्या हुआ ना, यहाँ पर पेमेंट ड्यू डेट अब इमीडिएट आने लगा कि अगर आप इससे और वेट कर लेट वगैरह करोगे तो जो भी फाइनेंशियल चार्ज है वो अब हम ऐड करना शुरू करेंगे। तो अब टोटल ड्यू अमाउंट जो 960 था उससे बढ़ करके अब देखो 1584 आ गया है। यहाँ पर 960 था, अब इसमें 590 रुपये का परचेस या तो डेब्ट दिख रहा है ना, ये कुछ चार्जेस वगैरह ऐड हो गए, उसके साथ कुछ फाइनेंशियल चार्ज 34.05 पैसे भी ऐड होकर के टोटल 1584 अब बनना शुरू हो गया, जो कि आप एक पूरा डिटेल डिस्क्रिप्शन वगैरह में देख सकते हो। तो इस केस में मैंने क्या बोला कि उसके बाद उनके माताजी और हमने फ़ोन किया कि भाई बैंक हमेशा कॉल कर रहा है और इस तरह का कुछ मैसेज वगैरह बार बार आ रहा है कि जैसे तुरंत ही पेमेंट वगैरह करो, तो ये क्या स्कैम है या तो कुछ स्पैम फोल्डर वगैरह कुछ बन करके इसमें आ रहा है। तो मैंने जब चेक किया ना तो मैंने देखा कि भाई सही में कुछ ड्यू अमाउंट है जो कि पेमेंट ये लोग करना भूल गए हैं और जो कि जिसके कारण जो एक फाइनेंशियल चार्ज वगैरह है ना ये लिफ्ट होकर के इसमें दिख रहा है। तो मैंने सिंपली बोला कि जो भी पेमेंट है अभी for the timing show हो रहा है टोटल ड्यू जो कि था 1584, इसको आप पहले पेमेंट वगैरह कर दो, बाद का मैं देखूंगा। उसके बाद मैंने क्या किया, उन्हीं के ईमेल आईडी से मैंने उनको बैंक को ईमेल किया कि भाई ऐसा ऐसा बात है, और जो दो ईमेल आईडी था वो उसमें से कोई दूसरे ईमेल आईडी में उनको आ रहा था और जिसके कारण उसके बेटे भी वो चीज़ नहीं ट्रैक वगैरह कर पा रहे थे, लाइक क्रेडिट कार्ड का कुछ स्टेटमेंट या तो कुछ पेंडिंग अमाउंट भी है। तो ये मेरे पूरा सिनेरियो बैंक के साथ मैंने भेजा और बैंक ने कुछ ही समय के बाद, मतलब 1-2 दिन के बाद ही, वर्किंग डेज के बाद ही, मतलब ऐसा कुछ ईमेल वगैरह भेजा और as a token of appreciation एक टाइम के लिए ये जो लेट फीस था और फाइनेंशियल चार्ज था वो लिफ्ट ऑफ कर दिया।
तो अगर आप बोलोगे कि भाई ऐसा तो बार बार कर सकता हूँ, तो ऐसा नहीं है। सिर्फ once in a life time अगर आप जब से क्रेडिट कार्ड यूज़ कर रहे हो और कभी आपसे बाई चांस एक मिस्टेक वगैरह हो चुका है तो एक बारी आप इस तरह का जो बेनिफिट है आप बैंक से आप ले सकते हो। इस तरह का अगर आप लोगों के साथ भी अगर कभी भी होता है तो सिंपली एक ईमेल करना है, अपना कंसर्न वगैरह उनके साथ शेयर करना है और 1 से 2 दिन के बाद जो भी फाइनेंस चार्जेस वगैरह है ना, ये कोशिश करते हैं लिफ्ट ऑफ वगैरह कर देने का। तो इनके केस में क्या हुआ कि जो भी लेट फाइन और लेट फीस और फाइनेंशियल चार्जेस था ये लिफ्ट ऑफ कर दिया। अगेन आप बोलोगे कि जीएसटी का क्या हुआ, तो जीएसटी देखो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को ये जाता है और ये लेट फाइन और फाइनेंशियल चार्ज बैंक लेता है। तो bank as a token of apology या तो token of appreciation once in a life time ये वेव ऑफ कर सकता है। बट जीएसटी आप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से डायरेक्ट नहीं बोल सकते हो। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये सब छोटा छोटा बात थोड़ी ना वो मानेगा और ये करेगा, उसको तो जीएसटी से मतलब हो तो लेगा ही लेगा। तो ये जो चार्जेस था लगभग आप बोल सकते हो 550 रुपये का, ये वो एक तरह से उनका बच गया। और अगर इनकेस अगर फ्यूचर में आप लोग के साथ भी अगर कुछ ऐसा होता है ना तो आप लोग भी एक बार के लिए बेनिफिट वगैरह बैंक की तरफ से आप ले सकते हो। बट कोशिश करना कभी भी ड्यू अमाउंट वगैरह रहता है हमेशा ड्यू डेट से पहले पेमेंट वगैरह कर दिया करो, क्योंकि बार बार अगर ये हैबिट बन जाएगा तो आप लोग को सिविल वगैरह में ये भी रिफ्लेक्ट वगैरह करेगा। तो इस वीडियो में यही था। I hope ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगा होगा और इसी तरह का अपडेट या तो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन वगैरह के लिए इस चैनल को आप लोग सपोर्ट कर सकते हो। तो इस वीडियो में बस यही था। I hope you like it. So इसी नोट के साथ this is Rajnandan Singh signing off. Thank you.